सौंच ये अगर आप कोई चीज, जैसे कोई गाना प्ले करने के बारे में सौंच ये और वो प्ले हो जाए या सौंच ये आपको एक एंजीनियो बनना है तो आपको सर्फ एंजीनियरिंग की नॉलिज डाउंलोड करके अपने दिमाग में सेफ करने की ज़रूरत है कोई यूनिवर्सिटी ये कॉलेज जाने की बिलकुल भी जरूरत नहीं ये वीडियो देखने के बाद आपको साइंस फिक्षिन शो वाली फीलिंग आएगी लेकिन ये फ्यूचर में रियालिटी बनने वाला है Welcome to Wild Reality और आप देख रहे हैं The Future of Humans with Artificial Intelligence Transhumanism Tesla Founder Elon Musk और उनकी Neural Tech Startup Team का मानना है के उनके बनाए हुए Electronic Brain Computer Interface से ये सब पॉसिबल है जिसका नाम Neural Link है Neural Link को आपके स्कल में मतलब आपके सर में बिल्कुल छोटे वायर से कनेक्ट कर दिया जाएगा ये छोटे से Electronic Brain Computer Interface चिप के इंस्टॉलेशन से इनसान के केपिबिलिटी बढ़ाने के साथ साथ इनसान का Technology यूज़ करने का भी तरीखा Change हो जाएगा इनसान के Neural Issues मतलब दिमागी बीमारी जैसे Alzheimer's एपिलेपसी का Treatment करने में भी मदद करेगा Neural Link बनाने की असल वज़ा ये है के Elon Musk का कहना है के वो डढ़ते हैं बढ़ते AI टेकनोलोजी से फ्यूचर में कहीं इंसान Artificial Intelligence के पीछे न छुट जाए जैसे मैंने Amazon Go वाली वीडियो में बताया था कि कैसे इंसान रिप्लेस हो रहे हैं Artificial Intelligence से जो Unemployment Rate बढ़ाएगा Amazon वीडियो का लिंक Top Right Corner से आप चेक कर सकते हैं Elon Musk का गोल है के फ्यूचर में ये दिमाग में इंस्टॉल होने वाली चिप की हल्प से इंसान अपनी इंटलिजेंस बढ़ा कर Advanced Artificial Intelligence से कमपीट कर सके लेकिन अभी बहुत टाइम है ये Artificial Intelligent Human Hybrid मतलब इंसान दिखने वाले रोबोट को एमर्ज होने में नियूरलिंक ऐसी टेक्नॉलजी है जहां इंसान मशीनों से इंटरैक्ट और मशीन को कंट्रोल कर सकते हैं सिर्फ उनके दिमाग से मतलब आपके थौट से आपको सिर्फ उसके काम के बारे में सोचना होगा और वो हो जाता है पहले इसको कान के पीछे इंस्टॉल करने के लिए कॉम्पलेक्स बीन शेप का एक डिवाइस डिजाइन किया था लेकिन रिसेंटली इलोन ने नियूरलिंक का अपडेटेड डिजाइन ओ पॉइंट नाइन वर्जिन अन्वेल किया जो साइज में आट मिली मीटर मतलब एक छोटा कॉइन जितना है और उस कॉइन को 1024 electrodes attached है एक electrode का साइज एक धागे जितना है मतलब एक चिप को जैसे 1024 धागे attached है लैसिक सर्जरी की तरह पेइनलिस और इसली नियूरलिंक को अपने दिमाग में इंस्टॉल करा जाता है बिना कोई बड़े operation मार्क के इस चिप को दिमाग में install करने के लिए पहले आपके दिमाग का थोड़ा सा पीस निकाल दिया जाएगा और निकाले हुए तुकड़े की जगह नियूरलिंक दाला जाता है ताके नियूरलिंक आपके दिमाग को अच्छे से चिपक कर बैठ सके इस चिप का installation process बहुत ही perfectly करना होता है तो इसके लिए नियूरलिंक टीम ने special fully automated 8 feet लंबे surgical robots बनाए हैं सिर्फ ये चिप installation operation के लिए जो एक घंटे के अंदर complete हो जाता है इंस्टॉल होने के बाद आपके दिमाग के त्रू ये चिप आपकी body में electrical signals send और receive करेगा और ये electrical signals आपको help करते हैं machine, computer और smart devices को control करने में आप सोंच रहे होंगे ये कैसा होता है आपका दिमाग neurons की help से information भिचता है आपके दूसरे body parts को आपके दिमाग के सभी neurons एक दूसरे से connect होके एक network बनाते हैं ताके वो chemical signals जिसे neurotransmitters कहते हैं उसे communicate कर सके ये सब दिमाग में हो रहे reactions body में electric field पैदा करते हैं और आप ये सब reactions record कर सकते हैं electrodes emotions वाले signals को algorithm मतलब computer language में translate करता है Elon Musk का कहना है कि in a long run Neuralink devices के साथ साथ robots को operate कर सकता है paralysis और mental illness का इलाज भी कर सकता है music को सिर्फ दिमाग से play करा जा सकता है और hearing frequency की range मतलब इनसान normal सुने वाली frequency की बढ़ा कर ज्यादा दूर तक की बाते या आवाजे सुन सकते हैं auditory cortex मतलब दिमाग के बीच का हिसा एक hidden microphone की तरहा काम करेगा मतलब auditory cortex सब record करेगा जो भी इनसान सुन रहा है science fiction movie matrix में जैसे नियोग खुद के दिमाग में अलग-अलग skills डाउनलोड करता है वैसे ही अब हम अपने दिमाग में कोई भी skills या knowledge डाउनलोड कर सकते हैं this is no more a science fiction concept, it's a reality neural link ने इस chip का demonstration एक पिग में neural link को install करके बताया है यह demo से मालुम होता है कि वो पिग कैसा function कर रहा है और इसके results positive आए हैं एक limit तक देखा जाए तो यह chip बहुत अच्छी है लेकिन हर चीज में कुछ अच्छे और कुछ बुरे effects रहते हैं neural link से तो इनसान की main system से छेड़ छाड़ हो रही है आप ही सुचिए इसका बुरा effect इनसानों में कैसे नहीं दिखेगा मेरी next video में हम देखेंगे इसका impact इनसानों पर किस तरह से होता है सो स्ब्सक्राइब तो मैं चैनल और प्रेस दे बेल आइकन ताके आने वाली मेरी next videos आप तक पहुंच सके हम ऐसे facts और information आप तक जरूर पहुंचाएंगे वीडियो अगर पसंद आए तो like और share जरूर कीजिए और हम मिलेंगे मेरी next video में अंदिल देन तेक केर